विलकम बेक चोट सकॉस्ट वाचिन गजा टेक तो गाईस इन इस वीडियो में आपको एक निक बैंट का रिव्यू करने जा रहे हैं और गईस यह जो निक बैंड से यह बी एड ड़ी एक निक बैंड की आईडियो कंपनी है जिन्हों ने गाईस अपना एक न्यू डू वाइ प्राइसिंग के अच्छे खासे आ जाए तो इस वीडियो में आपको यह जो बीए डबलु का निक बैंट से इसी के फीचर्स एंड डीटेल्स के बारे में बात करेंगे तो इसके लिए आप इस वीडियो को देखते रही है और अगर आप में चले के नाक्शन को जरूर सब्स और बावर्स एंड विल्किन गाइस एक आईडियो मतलब कंपनी है जो की आईडियो से रिलेटेड प्रोडेक्ट को लाँच कर दिये तो इनका गाइस एक न्यू ट्रू वाइलिस एर्बाट्स लाँच हुआ है इससे पहले गाइस इनका जो 3.5 है मुला जहेक जो हेड़फ करते हैं उसमें तो डिजाइनिंग रहती है लेकिन इसकी डिजाइनिंग उनसे बहुत ज्यादा डिफरेंट है और एक अलग प्रकार कर नेक बेंट सापको मिलता है तो चलिए आपको इसके फीचर के बारें बताते हैं सुबह सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इस नेक बै जिरो कर सपोर्ट मिलता है जो कि ब्लीटूथ का करेंट लेटिस वर जने तो इस बी और डव के ट्रू वाले स्नेक बैंट से आपको ब्लीटूथ 5.0 कर सपोर्ट मिल जाता है और आप बड़े अराम से ब्लीटूथ 5.0 की मदद से पेयर कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन से 이즈ली तरीके से इंज्याइक कर सकते हैं म्युजीक को और इस अगर हम बाद करते हैं इसके बैंड की जो की गईस दोनों कानों कानों में लगता है तो यह सिलीकान का और स्क्रिंट ए स्मूथ़ है और साथ शाथ यह सक्रीन फेंडली भी है जिसके बाद हमारे स्कीन के लियी काफी ज़्यादा अच्छा खासा रहेगा और हम बड़ी अराम से यूज़ कर सकते हैं लॉंग टाम तक यूज़ करेंगे हमारे स्कीन को कोई प्रॉब्लम नहीं हो लेगा है क्योंकि कॉफी ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ है और साथी साथ गैस आप अपने मतलब कि यह स्नेक बैंट को निकाल के अगर जेबम में रखें कोटोट में रखें तो भी तरीके से अचला जाएगा उसको कोई नुकसान नहीं होगा और यहां पर बात है यह आई-पी-एक्स रेटेड नहीं है जो कि वाटर रसिस्टेंट से लेटेड होता है लिसन इसमें आपको रसि साइज की इसी इस साइज के साइज के साब से चुच कर सके हैं जो की आपको सारी कंट्रोलिंग के लिए जिसकी मदद से guys आप इससे on off कर सकते हैं इसकी mic को चालू कर सकते हैं बहुत सारे controlling हैं जो कि guys अलग-अलग system से रहता है एक दो बार tap करने का उसी प्रकार से इस button से आप सारी controlling कर सकते हैं और guys इसमें आपको जो निक band से उसमें जो हाँ battery मिलती है उसी battery के यह guys आपको एक micro USB port मिलता है जो कि इसकी charging के लिए तो उसी micro USB port की मदद से आप charging कर सकते हैं उसी के नीचे guys आपको यहाँ कुछ light भी indicator मिलता है जो कि आपको indicate करता है उस charging level को और battery level को आपको indicate करता है इसका LED light और इस अगर हम बात करते हैं battery capacity के तो आप इसे single charge में 8 गंटे तक use कर सकते हैं continuously इसका playback आपको 8 गंटे का मिल जाता है लेकिन यहाँ पे एक quick charge वाला भी option से अगर guys emergency में आपका battery पुरा low हो गया तो आप इसे अगर 15 मिनट तक charge करनेगे तो 2 गंटे तक आपको यह playback दे देता है यानि कि इसमें fast charging support करता है तो 15 मिनट के charging में जो 2 गंटे का आपको playback दे देगा और आप बड़े राम से इसके quick charge को भी यूज कर सकते हैं वो भी emergency समय पर और गिस साथे साथ आप इसमें कोयलकम का aptX IDEO support करता है जो कि high quality IDEO के लिए होता है और ये कुछ है इसके features I hope आपको इसकी सारी details अच्छी तरह समझ में आ गए होगी अगर हम बात करते हैं इसके pricing की तो 1.99$ इसकी pricing है pricing बहुत जादा है लेकिन material भी अच्छा खासा यूज किया गया है और देखते हैं कि ये कैसे चलता है लेकिन ये कुछ इसके features I hope आपको इसकी सारी details and pricing समझ में आए होगी अगर वीडियो चलेक तो like जरू करिए अपने दोस्तों साथ share करिए और अगर आप में चलते नाच्छों को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल को अंदर तो कहाँ वीडियो तो नाटिफिकेशन आपको चेंद मिलते एक वीडियो में आज जरू से डू सम्थिंग न्यू डू सम्थिंग रेफ्रें थैंक रॉचिंग